नमस्कार दोस्तों, फिर से स्वागत है आपका एक नई वीडियो के साथ। दोस्तों इस वीडियो में आपको बताने वाली हूँ iphone 11 में या फिर आईफोन सीरीज़ का कोई और मॉडल है, मतलब 11 सीरीज़ का, तो उसमें आप यहाँ पे wallpaper change कैसे कर सकते हैं। तो यहाँ पे मोबाइल में अपनी फ़ोटो लगानी है या फिर wallpaper change करना है तो पहले मैं गैलरी में से set करके दिखा देती हूँ कि फ़ोटो कैसे set कर सकते हैं। गैलरी में चले जाएंगे और गैलरी में आप यहाँ पे मान लीजिए यहाँ पे लाइब्रेरी में है या फिर इस पर, तो मैं एल्बम पे क्लिक कर लूँगी और यहाँ पे कोई सी भी एक फ़ोटो आप यूज़ कर लेंगे अपने wallpaper पे लगाने के लिए, ठीक है। तो यहाँ पे देख लेंगे कि जो फ़ोटो आपको पसंद आ रही है वो आप यहाँ पे चूज़ कर लेंगे। और इस टाइप से मान लीजिए ये वाली wallpaper पे लगानी है तो इसके लिए आप यहाँ पे एरो पे क्लिक करेंगे। आप दोबारा से देख लीजिए, ये जो एरो है आप इस पर क्लिक करेंगे, इस टाइप का ऑप्शन आएगा। तो यहाँ पे आप स्क्रॉल करेंगे और यहाँ पे यूज़ एज wallpaper का ऑप्शन आएगा। ये जो फ़ोन बना हुआ है आप इस पर क्लिक कर लेंगे तो ये इस टाइप का आ जाएगा। तो यहाँ पे आपकी जो पूरी फ़ोटो है वो आ जाएगी। तो यहाँ पे स्लाइड करके देख लेंगे, आपको जितना एरिया चाहिए आप उतना कर लेंगे, ठीक है, इस टाइप से। तो मान लीजिए इतना एरिया लगाना है तो मैं इस पर क्लिक कर लूँगी और इसके बाद यहाँ पे आपको इस टाइप का ऑप्शन देखने को मिलेगा। तो मैं set पे क्लिक कर दूंगी और यहाँ पे लॉक स्क्रीन पे set करना है, होम स्क्रीन पे या फिर दोनों पे। तो मैं इसको set एज होम स्क्रीन पे क्लिक कर देती हूँ। तो ये होम स्क्रीन पे मेरा जो फ़ोटो है वो set हो चुका है सक्सेसफुली। अब बैक करके आप जब होम स्क्रीन पे जाएंगे तो आप देख सकते हैं कि होम स्क्रीन पे मेरा wallpaper change हो चुका है सक्सेसफुली। अब यहाँ पे लॉक स्क्रीन वाला भी करना है, अगर यहाँ पे लॉक स्क्रीन लगा रखी है ये वाला, तो इसके लिए फिर मैं चली जाऊँगी सेटिंग से। सेटिंग पे जाके यहाँ पे जर्नल पे क्लिक कर लूँगी। जर्नल पे नहीं जाना है, सॉरी। आप यहाँ पे स्क्रॉल करेंगे, wallpaper का ऑप्शन आ जाएगा, आप इस पर क्लिक कर लेंगे। इस टाइप का ऑप्शन आएगा तो चूज़ न्यू wallpaper पे क्लिक कर लेंगे। यहाँ से गैलरी में से भी ले सकते हैं आप, चाहें तो यहाँ से डायनामिक में से भी ले सकते हैं, ठीक है। और आप चाहें तो लाइव wallpaper भी set कर सकते हैं। तो मैं लाइव पे क्लिक कर दूंगी और एक आपको लाइव करके दिखा देती हूँ और set पे क्लिक कर दूंगी और यहाँ पे लॉक स्क्रीन पे क्लिक कर देना है, ठीक है। set हो चुका है आपका। अब यहाँ पे आपको दिखा देती हूँ, ये आपका लॉक स्क्रीन है, लॉक स्क्रीन पे wallpaper change हो गया और ये आपका होम स्क्रीन है। तो इस टाइप से आप यहाँ पे wallpaper की सेटिंग कर लीजिएगा। I hope guys ये वीडियो आपको ज़रूर पसंद आया होगा। इसी टाइप के और भी इंटरेस्टिंग वीडियोस देखने के लिए चैनल पे विजिट करते रहिएगा। चलिए मिलते हैं आपको एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।